एक और दूसरी बात है इस प्रश्ण का दूसरा समाधान थोड़ा भी धर्म का आचरण बड़े से बड़े भैसे रक्षा कर लेता तो इतने सावधानी से किये गए धर्म के आचरण ने अजामिल की रक्षा क्यों नहीं की इसका एक कारण इसका जन्मांतरी अपराद भी है यह पूरो जन्मे में भी रिशी ही था ब्राह्मन ही था बड़ा वेदग्य था कर्मकांडी था सरवगुन संपन्य था किसी प्रकार का कोई दोस इसमें नहीं था बस एक ही कमी थी कथा की तर नहीं सुनता था एक दिन कथा में जाकर बैठ गया तो कथा में भगवान व्यास की उत्पत्ती का प्रसंग आया भगवान पराशर महर्शी के द्वारा सत्यवती के गर्व से कैसे भगवान व्यास का अवतरण हुआ यह प्रसंग आया यह प्रसंग सुनकर यह महर्शी पराशर जी की हसी उड़ाने लग गया देखो वाई जी अच्छे रहे मचली के पेट से पैदा हुई कन्या निशाद राज के द्वारा पालत पोशित कन्या सत्यवती उस सत्यवती से उन्होंने पुत्र उत्पन्य कर दिया कन्या की कन्या बनी रही रिशी के रिशी भी बने रहे अब ये वो व्यास्ती भगवान हो गए वाह अच्छा हुगा इसका मतलब है पाप पुन्य की ववस्ता सब छोटे मुटे लोगों के लिए बड़े लोगों के लिए नहीं है इस तरह से इसने महर्शी परासर का उपहास किया उसी समय रिशियों को रोश हो गया कहा तु अपने धर्मा चरण का बड़ा अहंकार रखता है तो अब तुझे इन महर्शी के तिरसकार के पाप के परणाम स्वरूप धर्मा चरण करते करते भी तेरा पतन हो जाएगा और तेरा सर्वनाश हो जाएगा हाहा कार कर उठा महराज चमा करो कैसे इसका प्राइश चित होगा बोले फिर ये महात्मा लोग ही तुमको उबारेंगे बोलो भक्तवत्सलभगवान की ये कथा इसके पूर्व जन्म की है श्री सिताराम प्रतितिन सत्संग एवम दर्शन के लिए श्री महराज जी के ओफिशल चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें